Aphorism 26 प्रश्न है, होम्योपैथिक चिकित्सा विधान का आधार क्या है? डॉक्टर Hahnemann साहब फरमाते हैं, होम्योपैथी अथवा सदृश विधान लाइक्स क्योर लाइक्स चिकित्सा प्रकृति नियमों पर निर्भर है, प्राकृतिक नियमों पर निर्भर है, परंतु प्राकृतिक नियमों पर आधारित होते हुए भी बहुत से लोगों का इसमें विश्वास नहीं जम पाता। वस्तुतः रोग के समूल नष्ट होने के बारे में एक चिरंतन सिद्धांत ये है कि जब शरीर में एक ही तरह के दो रोगों के लक्षण उत्पन्न होंगे तो उनमें से अधिक बलवान अपने से कम शक्ति वाले रोग को नष्ट कर देगा। डॉक्टर Hahnemann साहब इस पर टिप्पणी है के अनुसार सदस्य चिकित्सा होम्योपैथी द्वारा ही रोगों को जड़ से नष्ट करना संभव है। रोगी के शरीर में रोग के जो लक्षण होते हैं, ठीक उन्हीं लक्षणों से मेल खाने वाली औषधि जब रोगी के शरीर में प्रवेश करती है तो वह अपनी प्रबल शक्ति के द्वारा रोग की कम शक्ति को समाप्त कर देती है। इस प्रकार रोग नष्ट हो जाता है। रोग की शक्ति से अधिक शक्ति की दवा देने की अनिवार्यता के कारण होम्योपैथिक में औषधियों की शक्ति एक एक से और दस दस, एक lakh, one M, ten M, C M तक रहती है। इसी प्रकार चिकित्सक रोग की शक्ति को दृष्टि में रखते हुए उससे अधिक शक्ति की दवा चुन सकता है। ये होम्योपैथिक चिकित्सा प्रणाली का एक सर्वमान्य नियम है कि रोग की शक्ति को नष्ट करने के लिए उचित औषधि को उससे ऊंची शक्ति में इस्तेमाल किया जाना चाहिए। Dr Punit Sarpal.